कि हलो दोस्तों आज मैं आपको आईटी के बारे में बताऊंगा आईटी इंटेलीजन टर्मिनल यह वेब रीज में लगाई जाती है और एक तरफ तो इसका इंडिकेटर काम करता है जो अवेट दिखाने का काम करता है और एक तरफ बेट से होता है और पिंटर भी इसमें केंप्यूटर का वो भी इसमें टेज हो जाता है और भी इसमें कई बंक्षन है आज यह हमारे पास में कुछ प्रोब्लम हो आ जाने की वज़े से आई है तो हम इसे रिप्वेयर करेंगे इस पहले में आपको जानकारें दे देता हूं तो देखिए यह आईटी है इससे पह आपको ओन करके दिखाऊंगा देखिए यह डिस्प्ले वेट दिखाता है इसमें कुछ प्रोब्लम आ जाने की वज़े से हैं यह डन पर अट गई है तो इसे अपने को रिपेर करनी है इसमें कुछ प्रोब्लम आ जाने की वज़े से हमें इसे रिपेर करना है यह बहुत अच्छी डिवाइस है वेब रीच की तो देखिए इसके अंदर कापी लंबा चोड़ा सर्किट होता है इस सर्किट खराब हो चुका इसलिए इस सर्किट को हम चेंज करेंगे चेंज करते वक्त भी मैं आपको वीडियो बना के दिखाऊंगा बाकी फिलाल आपको वेसे ही में चेक करवा देता हूं इसमें कौन-कौन से काड़ होते हैं एक तो यह डिस्प्ले होती है वेड जो दिखाती है डिस्प्ले और एक यह है मेमोरी वगेरा जो भी जिसमें मेमोरी है वगेरा टाइम वगेरा जो भी चेक होता है टेक्ट होता है इसके लिए है और मैं आगे भी आपको वुज दिखाऊंगा यह इसमें transformer होता है power supply होती है main card होता है memory card होता है देखिए अब हमें यह सरे circuit check करने है और check करके इनको replace करेंगे तो इन्हें replace करने से पिले मैं आपको दिखा देना चाहता हूं यह इसका switch है यह power supply है यहाँ से power in हो रहा है Q यह और बहुत सारे component इसमें लगे हुए है तो इसमें problem आजाने की वज़े से यह done पे ही अटक गई है तो हमें इसे repair करना है देखिए इसे हम repair करेंगे है और फिर आपको repair करने के वक्त की वीडियो हम आपको दिखाएंगे इसके card replace होएंगे और आगे भी मैं इसमें IT के बारे में बहुत कुछ आपको दिखाऊंगा तो आपने देखा यह थी IT अब इसकी maintenance के बारे में आपको अगली वीडियो में दिखाता हूं झापको दिखाएंगे तेंगे झापको दिखाएंगे